ओके सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने के पहले हैप्पी दिवाली, शुभ दीपावली आप सभी को दिवाली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। होप आप आज का दिन बहुत सेलिब्रेट करो, बहुत मज़े करो एंड आप अगले दिवाली तक मज़े करते रहो, हमारे साथ रहो, चैनल पे रहो, लाइक करते रहो और कुछ सीखते रहो और फ़ायदा करते रहो। चलो आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, वैसे तो आपको पता ही होगा but formality twelfth of November आज का दिन। हाँ, मैं इस वीडियो को प्री शूट कर रहा हूँ, अगर आपको यहाँ पे डेट दिख रहा है मैं इस वीडियो को प्री शूट कर रहा हूँ, बट हाँ ट्वेल्थ ऑफ नवंबर आज शाम छः बजे से साढ़े सात बजे तक मार्केट्स ओपन होंगे। प्री मार्केट होगा, फिर मार्केट ओपन होगा एक घंटे के लिए, छः पंद्रह से सात पंद्रह मार्केट ओपन होगा। उस टाइम पे लोग जो है कुछ बाई करते हैं कि यार मैं इसे बाई करूंगा एंड मैं इसे जो है रख दूंगा, मैं इसे सेल नहीं करूंगा एंड आगे ये रखा हुआ रहेगा मेरे पास। स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ। तो छः पंद्रह से सात पंद्रह लोग यहाँ पे बाइंग करते हैं और ये टाइम मैंने आपको जस्ट बता दिया, मुहूर्त ट्रेडिंग इसे कहते हैं। और मार्केट्स इस टाइम पे एक घंटे के लिए ओपन होता है। प्री पोस्ट मिला लोगे तो प्री पोस्ट मिला लोगे तो डेढ़ दो घंटे हो जाते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मैं वापस आता हूँ एंड आज हम बात करने वाले हैं, ऑब्वियसली आज हमारा लास्ट दिन होने वाला है बेस्ट Diwali स्टॉक पिक्स इस सीरीज़ का। इसका ये नाइन्थ वीडियो है। इसके बाद एक और वीडियो आएगा टेंथ पार्ट, जो कि इसका लास्ट पार्ट होगा, वो भी मैं कुछ देर में अपलोड कर दूंगा, ज़्यादा टेंशन मत करो। मैं शाम में अपलोड नहीं करूँगा, सुबह में ही दोपहर में ही अपलोड कर दूंगा, क्योंकि ऑब्वियसली शाम को आप सब बिजी होगे और शाम को मुहूर्त ट्रेडिंग का भी टाइम है। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आ, सबसे पहली चीज़ यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे ज़रूर से सेट कर देना। जो स्टॉक्स मैं इस प्लेलिस्ट में पिक करता हूँ, जो भी स्टॉक्स हम डिस्कस करते हैं इसमें इसमें तीन मेन क्राइटेरियाज होते हैं, तीन बेसिक एंड सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया। पहला, आप इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। जिस तरह मैंने बताया कि मुहूर्त ट्रेडिंग में लोग ऐसे स्टॉक्स बाई करते हैं जो वो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें, पाँच साल दस साल एंड सो ऑन। दूसरा, बाई एंड फॉरगेट, आप इसे बाई करो और भूल जाओ, आपको रोज़ रोज़ इसे ट्रैक करने की ज़रूरत नहीं है। तीसरा, सेकुलर ग्रोथ स्टॉक, कुछ भी हो, कैसा भी मामला हो, वो ग्रो करते रहे एंड आराम से ऊपर जाते रहे। तो सेकुलर ग्रोथ स्टॉक्स यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। ये तीन चीज़ें हो गई। एक और बात मैं आपको बता दूं, किसी भी तरह का मैं रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, किसी भी तरह का कॉल टिप नहीं है। आप इसे खुद से जाओ, एनालाइज करो और उसके बाद ही इन्वेस्ट करो, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ करके इन्वेस्ट करो। और ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ का वीडियो है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड के बारे में। और पॉलीकैब इंडिया क्या काम करती है? वायर्स एंड केबल्स का काम करती है। दिवाली है, वायर्स एंड केबल्स का थोड़ा टाइम है, आप लाइटिंग सजाओगे, लाइट्स लगाओगे, और ये कंपनी भी कुछ वैसा ही काम करती है। तो मैंने सोचा आज इस स्टॉक के बारे में डिस्कस करने का सबसे अच्छा दिन है। स्टार्ट करते हैं मार्केट कैप से। तो यहाँ पे सेवेंटी सेवन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है, पी रेशियो लगभग फोर्टी एट के आसपास है। जो इंडस्ट्री पी है वो थर्टी फाइव के आसपास है, मतलब इंडस्ट्री पी से पी रेशियो थोड़ा ज़्यादा है। बाकी इंडिविजुअली देखोगे तो पी रेशियो बहुत ज़्यादा नहीं है, फिफ्टी के नीचे ही है, तो रीजनेबल वैल्यूएशन पे मौजूद है। अगर बात करें इसके बिजनेस के बारे में, कंपनी क्या करती है? कंपनी अलग अलग तरह के इलेक्ट्रिकल प्रोडक्ट्स बनाती है, जैसे कि यहाँ पे वायर्स हो गए, केबल्स हो गए, फैंस हो गए, स्विचेस हो गए, एलईडी लाइट्स हो गए, सोलर इन्वर्टर्स हो गए, ल्यूमिनरीज हो गए, पंप्स हो गए, मतलब लाइट्स बनाती है जो मैंने आपको पहले भी बताया। और दिवाली का टाइम है, लाइट्स का टाइम है, तो इसके बारे में तो थोड़ा बातचीत बनता भी है। लेकिन मजाक से हटके इसके फंडामेंटल्स मुझे काफ़ी अच्छे लगते हैं, इसीलिए ये अभी लिस्ट में है। और अगर मैं बात करूँ फंडामेंटल्स की, आप देख सकते हो पाँच साल में सोलह परसेंट, तीन साल में सत्रह परसेंट, टी टी एम में ट्वेंटी परसेंट का सेल्स ग्रोथ है और मार्केट लीडर है, मार्केट शेयर बहुत ज़्यादा है, ट्वेंटी परसेंट का सेल्स ग्रोथ मुझे लगता है डिसेंट है, अच्छा है। लेकिन सेल्स ग्रोथ से भी अच्छा जो है वो है प्रॉफिट ग्रोथ, पाँच साल का अट्ठाईस परसेंट, तीन साल का अट्ठारह परसेंट है और टी टी एम का फिफ्टी टू परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ है, which is actually very good. अगर आप आर ओ ई देखोगे उन्नीस बीस परसेंट का आर ओ ई जो है कंपनी मेंटेन करके रखती है, which is also very good, अच्छी बात है। अगर आप ई पी एस ग्रोथ देखोगे तो यहाँ पे देखो बारह, ग्यारह, तेरह, सोलह, पच्चीस, पैंतीस, पचास, साठ कह सकते हो, उनसठ, फिर उसके बाद साठ हुआ, चौरासी, एटी फोर, वन हंड्रेड सेवन, लगातार यहाँ पे ई पी एस बहुत बढ़ता है, अच्छे से बढ़ता है। आप अगर देखोगे तो सिक्सटी के बाद डायरेक्ट एटी फोर, एटी फोर के डायरेक्ट के बाद डायरेक्ट वन हंड्रेड सेवन, तो काफ़ी अच्छा जो है ई पी एस ग्रोथ भी है। बैलेंस शीट के बारे में बात करें, सेवन थाउजेंड करोड़ का रिजर्व्स है, बोरोइंग्स जो है दो सौ तेरह करोड़ की है, जिसमें तीन करोड़ का लॉन्ग टर्म, डेढ़ सौ करोड़ का शॉर्ट टर्म एंड पचास करोड़ का लीज। तो लीज हटा दो, यहाँ पे लगभग आप कह लो एक सौ साठ करोड़ का बोरिंग है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो मतलब मेजोरिटी जो है, मेजोरिटी नाइन्टी परसेंट यहाँ पे जो है, नाइन्टी क्या कह रहा हूँ, नाइन्टी फाइव परसेंट यहाँ पे जो है वो यहाँ पे शॉर्ट टर्म में है। शॉर्ट टर्म कम रिस्की होता है, सेफर साइड पे होता है। और वैसे भी यार टोटल बोरिंग भी काफ़ी कम है, रिजर्व्स सेवन थाउजेंड करोड़ के हैं, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। सी डब्ल्यू I P आप यहाँ पे देख सकते हो ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ करोड़ का सी डब्ल्यू I P चलता है। इन्वेस्टर्स के बारे में बात करें तो सिक्सटी सिक्स परसेंट का प्रमोटर होल्डिंग है, ट्वेल्व साढ़े बारह परसेंट का अराउंड एफ I S का होल्डिंग है, डी I S का होल्डिंग लगभग आठ परसेंट है, पब्लिक का होल्डिंग लगभग साढ़े तेरह परसेंट है। एंड इसमें भी अगर आप देखोगे तो दो एच एन आईज है, अगर आप इन्हें माइनस कर दोगे, चार परसेंट माइनस कर दो, लगभग दस परसेंट अगर मैं नौ परसेंट अगर मैं मान लेता हूँ, चलो नौ परसेंट मानते हैं, नौ दस परसेंट, तो रिटेल इन्वेस्टर कितने हुए, नौ दस परसेंट रिटेल इन्वेस्टर हुए और नौ दस परसेंट का पब्लिक होल्डिंग बहुत कम है। मैं हमेशा कहता हूँ जितना कम रिटेल इन्वेस्टर का होल्डिंग, जितना कम पब्लिक का होल्डिंग, उतनी ही अच्छी बात। तो यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न पब्लिक का बहुत कम है और पब्लिक के पास बहुत कम शेयर्स हैं। मेजोरिटी शेयर्स जो है वो F I S, D I S, H N I S promoters के पास है, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न अच्छा लगा। बाकी मैंने प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में सब कुछ डिस्कस कर दिया कि आर ओ ई कैसा है, ग्रोथ कैसा है, ई पी एस कैसा है, सब कुछ। तो uh, यहीं पे वीडियो एंड करेंगे। एंड uh, लास्ट में दो तीन चीज़ें। पहली चीज़ टेक्निकल्स के बारे में मैंने क्यों बात नहीं करा, क्योंकि लॉन्ग टर्म में फंडामेंटल्स और बिजनेस ही सब कुछ होता है, टेक्निकल्स का कोई वैल्यू नहीं होता लॉन्ग टर्म में जब आप पाँच साल दस साल की बात कर रहे हो। जब आप शॉर्ट टर्म की बात करते हो, दो महीने एक महीने पंद्रह दिन, तो यहाँ पे जो है टेक्निकल्स तो काम में आता है। दूसरी बात, मेरे, आ, मैं इस वीडियो में कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, प्योरली एजुकेशनल पर्पस का वीडियो है, वंस अगेन मैंने आपको बता दिया। तो ठीक है यार, एंड करते हैं वीडियो को। होप आपका दिवाली काफ़ी अच्छा जाए, happy Diwali and safe Diwali, आराम से दिवाली मनाना, बहुत मज़े करना। एंड हाँ, एक और वीडियो आने वाला है थोड़ी देर में, आई थिंक दो तीन घंटे में आ जाएगा, तो उसको भी देखना। तो सब्सक्राइब करो यार और बेल आइकन प्रेस करो ताकि नोटिफिकेशन मिल जाए। और हाँ, आप बता सकते हो आपने मुहूर्त ट्रेडिंग में कौन सा स्टॉक बाई किया, क्यों बाई किया और आप कब तक रखने वाले हो उसको, और सब कुछ आप लिख सकते हो कमेंट सेक्शन में। एंड करते हैं वीडियो को, bye bye and thanks for watching.